vishv hindu sena और भेलूपुर थाना। मामला है उत्तर प्रदेश के varanasi से। उत्तर प्रदेश के varanasi में एक मामला जो सामने आया था, जिसमें एक नेपाली युवक को उसका सिर मुंडन करा के, उसको टकला करा के सिर के ऊपर जय श्री राम लिखकर उसे जबरदस्ती मोदी जिंदाबाद जय श्री राम के नारे लगवाए गए थे। यह सांप्रदायिक तांडव कराने का काम होता है और इस तरीके का सांप्रदायिक तांडव कराने वाले arun pathak जैसे ही लोग होते हैं। यह एक अपराधी की श्रेणी में आते हैं। क्या किसी से जबरदस्ती से साजिश के तहत ऐसा कराना अच्छा है? नहीं। यह अपने ही लोगों को न्यूज डिबेट में बैठा देते हैं, अपने ही लोगों को हिंदू मुस्लिम बनाकर, bahujan samaj के बनाकर और आपस में बहस कराते हैं, जिससे कि एक जादूगर की तरह, एक मदारी की तरह लोग मनोरंजन करके उस व्यवस्था में ढल जाए और समझने लगे कि मोदी जी या बीजेपी के गुण गाने लगे, उसके भक्त बन जाए। jay bhim, मैं Umesh Karuna और आप देख रहे हैं बहुजन हलचल। भारत के अंदर कोने कोने से सांप्रदायिक तांडव कराने के मामले सामने आते रहे और जिसके ऊपर हम आज चर्चा करेंगे वह मामला है उत्तर प्रदेश के varanasi से, जो मोदी जी का संसदीय क्षेत्र है। दो तीन दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें एक युवक को नेपाली बताया गया था और उसको टकला करके उसके सिर के बाल उतारकर उसके सिर के ऊपर जय श्री राम लिखकर जय श्री राम व मोदी जिंदाबाद, नेपाल मुर्दाबाद, इस तरीके के जबरदस्ती नारे लगवाए गए थे। और इसमें एक नया मामला सामने आया है। मामला यह आया कि वह जो युवक था जिसको नेपाली बताया जा रहा था वह भारतीय है, जिसका नाम धर्मेंद्र कुमार है, धर्मेंद्र सिंह। जो धर्मेंद्र सिंह है वह एक कपड़ों की दुकान पर काम करता है और कोरोना आपदा के चलते जो देश में lockdown हुआ उससे उसकी आर्थिक स्थिति काफ़ी खराब हो गई थी और उसको मात्र एक हज़ार रुपये का लालच देकर यह काम कराया गया और उसने भी करा। और इस तरीके का मामला पहली बार नहीं, इससे पहले कई बार सामने आए। हम आपको बता देते हैं कि इस प्रकरण के पीछे किसकी साजिश है, कौन ऐसा कराते हैं। vishv hindu sena के प्रमुख arun pathak, जिन्होंने कुछ पोस्टर भी लगाए थे varanasi में विश्वविद्यालय में। यह मामला भेलूपुर थाने का है। बताया जा रहा है कि एसएसपी अमित पाठक ने मुकदमा दर्ज किया, जिसमें चार लोगों की गिरफ्तारी भी हो चुकी है और arun pathak इसके मुख्य आरोपी है। एक मामला और ऐसा सामने आया था जिसमें दीपक शर्मा नाम का एक युवक जबरदस्ती किसी को भी पकड़ लेता था, अपने ही आदमी को, और उनको दलित बताकर उनका शोषण करके पीट के वीडियो वायरल करता था। यह किस लिए करता था? अपने आप को हाईलाइट करने के लिए और bahujan samaj के लोगों के अंदर नफरत पैदा करके उनको भयभीत करने के लिए ऐसा करता था। ये समझता है कि हम चालाक हैं, यह नहीं जानते कि सब समझदार होते हैं, सबकी एक आइडियोलॉजी अलग होती है, सब समझते हैं, जनता जानती है। bahujan samaj के लोग भी काफ़ी शिक्षित होकर समझने लगे हैं। यह अपने ही लोगों को न्यूज़ डिबेट में बैठा देते हैं, अपने ही लोगों को हिंदू मुस्लिम बनाकर, bahujan samaj के बनाकर और आपस में बहस कराते हैं, जिससे कि एक जादूगर की तरह, एक मदारी की तरह लोग मनोरंजन करके उस व्यवस्था में ढल जाए और समझने लगे कि मोदी जी या बीजेपी के गुण गाने लगे, उसके भक्त बन जाए। जो मैं कह रहा हूँ शायद सही से नहीं समझ पा रहे हो आप, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जो bahujan samaj के लोग हैं वह काफ़ी समझदार हो गए हैं, समझते हैं कि किस तरीके से गुमराह किया जाता है, कैसे अपने गुणगान किया जाता है, अपने ही लोगों को भीड़ में बैठा दिया जाता है, रैली के अंदर भाड़े के टट्टू ले जाते हैं और उनसे नारेबाजी कराते हैं। ये सब चीज़ें आप जानते हैं, देखते भी हैं। जनता को ये लगता है कि समर्थक है, लेकिन समर्थक नहीं होते, ये उनके पैसों में लिए हुए किराए के आदमी होते हैं। और यही इसने किया arun pathak ने, एक हजार रुपये लेकर, मात्र एक हजार रुपये, मात्र एक हजार रुपये देकर उस धर्मेंद्र सिंह को, उस कपड़े वाले को जो कपड़े की दुकान पर नौकरी करता है, उससे ऐसा काम कराया, एक सांप्रदायिक तांडव कराने की पूरी पूरी कोशिश की, लेकिन ऐसा हो ना सका, क्योंकि धर्मेंद्र सिंह ने सब कुछ बता दिया। उसने सारा खुलासा कर दिया कि किस तरीके से उसको लालच दिया गया और कैसे उससे इस काम को कराया गया। हम दर्शकों से यही कहना चाहते हैं कि सचेत रहे, सतर्क रहे, मनुवादियों की सब साजिश को समझे। ये मनुवादी आपस में लड़ाई कराते रहे हैं और आगे भी कराना चाहते हैं। ये एक मंदारी की तरह काम करते हैं, दर्शकों को पागल बनाना जानते हैं और दर्शक आज समझदार हो रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। मैं Umesh Karuna आपसे इजाज़त लेता हूँ। jay bhim, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal news.